दोस्तों, कोरोना वैक्सीन का certificate download करने की एक बहुत ही आसान फैसिलिटी आ गई है। अब आप सीधे Whatsapp से ही अपना certificate download कर सकते हैं। अब आपको ये Whatsapp चलाना तो आता ही है, तो आज हम आपको इसी तरीके के बारे में बताएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं सविता मिश्रा और आप देख रहे हैं चैनल Aapka Paisa. दोस्तों, आप तो जानते ही होंगे कि वैक्सीन का सर्टिफिकेट कितना इम्पोर्टेंट हो गया है। अभी न्यूज़ आई है कि मुंबई लोकल में उन्हीं लोगों को चलने दिया जाएगा जिनके पास वैक्सीन लगवाने का सर्टिफिकेट होगा। इसके अलावा कई राज्य भी हैं जहां एंट्री के लिए vaccine certificate की ज़रूरत होती है। एयरलाइंस भी इस सर्टिफिकेट को मांगती है, इसलिए बेहतर है कि आप भी इस सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर लीजिए। दोस्तों, सर्टिफिकेट के लिए हमें एक मैसेज भेजना होगा और तभी सर्टिफिकेट सीधे हमारे Whatsapp पर आ जाएगा। लेकिन ध्यान रखिए, ये मैसेज उसी मोबाइल नंबर से भेजना होगा जिस नंबर को आपने कोविड वैक्सीनेशन कराते समय Register कराया होगा। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि ये मैसेज किसको भेजना है, पहले उसका नंबर तो बताओ। तो हाँ दोस्तों, हमारा पहला स्टेप यही है कि हम उस नंबर को सेव कर लेते हैं। तो आइए आप भी उस नंबर को नोट कर लीजिए।
अब अपना मोबाइल ओपन कर लीजिए और नंबर टाइप कीजिए। ये नंबर है nine zero one three one five one five one five. एक बार फिर से बोल देती हूँ, ये नंबर है नब्बे तेरह पंद्रह पंद्रह और पंद्रह। इसे हमने covid हेल्पलाइन के नाम से सेव कर लिया है। आइए अब चलते हैं Whatsapp पर। यहाँ covid हेल्पलाइन सर्च कर लेते हैं। ये मिल गया covid हेल्पलाइन, इस पर टैप करते हैं और अब हमें मैसेज टाइप करना है।
दोस्तों, हमें जो मैसेज लिखना है वो है covid certificate. आइए इसे लिख देते हैं, C O V I D यानी कोविड और सर्टिफिकेट। और अब इस मैसेज को सेंड कर देते हैं। बस अब कुछ सेकंड का इंतज़ार है। ये देखिए, एक मैसेज आ गया। इसमें लिखा है कि हमारे पास एक ओटीपी भेजा गया है, उसे यहाँ पर डालना है। ओटीपी तो तुरंत आ गया। अब इसे ओपन कर लेते हैं। ये ओटीपी है nine nine eight three zero five. इसे टाइप करके हमने सेंड कर दिया। लीजिए, फटाफट और मैसेज आ गए। ये देखिए दोस्तों, अब हमारे इस नंबर पर जो जो भी लोग Register हैं उन सभी के नाम आ गए हैं। यानी अब हम यहाँ से सबका certificate download कर सकते हैं। अब हमें जिसका certificate download करना होगा उसका सीरियल नंबर डालना होगा। जैसे पहले नंबर पर मेरा यानी कि सविता मिश्रा लिखा है, दूसरे नंबर पर प्रकाश द्विवेदी हैं और तीसरे नंबर पर श्रुति हैं। तो अगर हमें श्रुति का certificate download करना है तो हमें तीन लिखकर सेंड करना होगा। तो हम तीन लिखकर सेंड कर देते हैं। ये लीजिए, तुरंत ही कई मैसेज आ गए।
और ये हमारा सर्टिफिकेट भी आ गया है। देखिए ये भी मैसेज आ आया है कि क्या हम कोई और सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहते हैं। अगर हाँ तो वाई टाइप करें और अगर ना तो एन टाइप करें। तो हम एक और सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लेते हैं। इसके लिए वाई टाइप करके सेंड कर देते हैं। अब हमें अगले स्टेप में जिसका भी सर्टिफिकेट चाहिए उसका नंबर लिखकर सेंड करना है। जैसे हमें खुद का यानी सविता मिश्रा का सर्टिफिकेट चाहिए तो हम एक लिखकर सेंड कर देते हैं। अरे वाह, ये देखिए तुरंत सर्टिफिकेट आ गया।
लेकिन दोस्तों, कभी-कभी सर्वर पर लोड होने की वजह से Whatsapp से सर्टिफिकेट डाउनलोड करने में दिक्कत आती है। Whatsapp में बहुत देर से मैसेज आते हैं। अगर ऐसी दिक्कत आ रही है तो इस सर्टिफिकेट को आप ऑनलाइन भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये तरीका भी बहुत आसान है, बस एक मिनट में हो जाता है। इसके लिए बस आप अपना क्रोम ब्राउज़र या कोई और ब्राउज़र जो भी हो उसे ओपन कर लीजिए।
ऊपर एड्रेस बार पर cowin dot G O V dot in type कर दीजिए। ये लीजिए, हमने टाइप करके एंटर कर दिया। अब हमारे सामने कोविन का पोर्टल आ गया है। यहाँ सामने ही देखिए सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का बटन दिख रहा है। तो फिर देर नहीं करते हैं और आइए इस पर टैप कर देते हैं। अगर आपको किसी वजह से ये बटन नहीं दिख रहा है तो ऊपर साइन इन के बटन पर टैप कर दीजिए। अब आपके सामने एक स्पेस आ गई है। इस पर हमें अपना मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ वही मोबाइल नंबर डालेंगे जो हमने वैक्सीन लगवाने के लिए रजिस्टर करवाया होगा। जैसे ही हम मोबाइल नंबर डालकर सबमिट करेंगे, हमारे फ़ोन पर एक एसएमएस आ जाएगा। इसमें एक ओटीपी होता है। इस ओटीपी को हमें CoWIN portal पर भरना है। ध्यान रखिए कि तीन मिनट के अंदर ही ओटीपी भर देना है। अगर देर हो जाती है तो फिर से यही प्रक्रिया दोहरानी होगी। तो हम जैसे ही सही ओटीपी भर कर सबमिट करते हैं, हमारे सामने CoWIN portal का अकाउंट आता है, जिसमें सभी रजिस्टर्ड लोगों के नाम दिख रहे हैं। नीचे आपको सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का लिंक भी दिख रहा है। तो हमें जिसका भी सर्टिफिकेट डाउनलोड करना होगा, हम उसके नाम के नीचे सर्टिफिकेट डाउनलोड के बटन पर टैप कर देते हैं। दोस्तों, एक मोबाइल नंबर पर हम लोग चार नाम रजिस्टर कर सकते हैं। हमने तीन लोगों के नाम रजिस्टर कराए थे और उनके नाम यहाँ पर दिख रहे हैं। तो आइए सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लेते हैं। ये देखिए, सर्टिफिकेट डाउनलोड हो गया है। इसे ओपन करके देख लेते हैं। ये आपके सामने सर्टिफिकेट है। इसकी कुछ डिटेल हमने छुपा दी है।
अगर आपको इस सर्टिफिकेट में कहीं कुछ गलती दिख रही है तो आप उसे सुधार भी कर सकते हैं। सर्टिफिकेट में सुधार का मौका केवल एक ही बार दिया जाता है।
इसके लिए CoWIN portal में आपको रेज इशू पर टैप करना है। जब आप अकाउंट ओपन करते हैं तो ऊपर ही ये लिंक दिखता है।
इस पर टैप करने के बाद आपके सामने सर्टिफिकेट में सुधार के कई ऑप्शन दिख जाएंगे। जैसे अगर आपको date of birth में सुधार करना है तो आप यहाँ पर टैप कर दीजिए। अब अगले पेज में आप जो जो भी डिटेल बदलना चाहते हैं उसे यहाँ पर लिख दीजिए।
दोस्तों, वैसे तो आप हर डिटेल में सुधार कर सकते हैं, लेकिन अगर आप सब कुछ बदलना चाहेंगे तो वो नहीं हो पाएगा। सुधार की रिक्वेस्ट सबमिट करने के 24 घंटे के अंदर आपके सर्टिफिकेट में मॉडिफिकेशन हो जाएगा। उसके बाद आप फिर से सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लीजिए। तो दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।